चांद की रेस। चंद्रयान 3 40 दिन में पहुंचेगा, रूस का luna 25 सिर्फ 10 दिन में। दोनों में क्या अंतर? आइए जानते हैं इस वीडियो में कि दोनों में आखिर क्या अंतर हो सकता है। भारत ने 14 जुलाई को चंद्रयान 3 लॉन्च किया। करीब महीने भर बाद 11 अगस्त को रूस ने अपना मून मिशन luna 25 लॉन्च किया। चंद्रयान 3 को चांद की यात्रा पूरी करने में 40 दिन लगेंगे। वहीं रूस का luna 25 सिर्फ 10 दिनों में चांद तक का सफर तय कर लेगा। ऐसा क्यों? बहुत से लोगों के मन में यह सवाल है। जवाब यह है कि luna 25 को एक हाई पावर रॉकेट आगे बढ़ाता है। वहीं चंद्रयान 3 आगे बढ़ने के लिए चांद और धरती के गुरुत्वाकर्षण बल का प्रयोग करता है। भारत और रूस दोनों के मिशन का मकसद चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर लैंड करना है। चांद की रेस में luna 25 खरगोश की रफ्तार से बढ़ रहा है। भले ही दोनों मून मिशन का लक्ष्य काफी हद तक एक जैसा हो, मगर luna 25 और चंद्रयान 3 में काफी अंतर है। आइए समझते हैं कि भारत और रूस के ये महत्वाकांक्षी मून मिशन एक दूसरे से किस तरह अलग हैं। भारत का चंद्रयान 3 ग्रेविटेशनल फोर्सेस पर ज्यादा निर्भर है। लॉन्च के बाद इसे धरती की दीर्घ वृत्ताकार कक्षा में स्थापित किया गया। यह उसी रास्ते पर चक्कर काटता रहा जब तक isro के वैज्ञानिकों ने कुछ मैनूवर्स के जरिए चंद्रयान 3 का ऑर्बिट नहीं बढ़ाया। धीरे धीरे चंद्रयान 3 को धरती से दूर धकेला गया और फिर इसे चांद की कक्षा की ओर गाइड किया गया। चांद की कक्षा में पहुंचने के बाद ठीक उसी तरह अब धीरे धीरे चंद्रयान 3 को चांद की ओर धकेला जा रहा है। भारत ने पहले के चंद्रमा मिशनों chandrayan 1 और चंद्रयान 2 में भी यही तरीका अपनाया था। luna 25 में हाई पावर रॉकेट लगा है जो ज्यादा ईंधन ले जा सकता है। रूस ने इसमें सोयुज 2.1 रॉकेट लगाया है। ये 46.3 मीटर लंबा है। 10.3 मीटर व्यास वाले इस रॉकेट का वजन 313 टन है। चार चरणों के इस रॉकेट ने luna 25 लैंडर को धरती के बाहर एक गोलाकार कक्ष में छोड़ दिया। यह इसे चांद की सतह तक पहुंचाने के लिए पर्याप्त ताकत देता है। सोयुज रॉकेट की वजह से luna 25 को धरती की कक्षा में इंतजार नहीं करना पड़ा। चंद्रयान 3 के चंद्रमा की सतह पर 23 अगस्त 2023 को सॉफ्ट लैंडिंग करने की उम्मीद है। रूस का स्पेसक्राफ्ट luna 25 उससे दो दिन पहले 21 अगस्त को चांद की सतह पर उतर सकता है।
चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव में वैज्ञानिकों की दिलचस्पी इसलिए है क्योंकि उन्हें लगता है यहाँ पर बर्फ जमा हो सकती है। ऐसा हुआ तो उससे ईंधन, ऑक्सीजन और पीने का पानी निकाला जा सकता है। luna 25 में रोवर और लैंडर हैं। इसके लैंडर का वजन 800 किलो है। luna 25 पहले सॉफ्ट लैंडिंग की प्रैक्टिस करेगा। 1976 के बाद रूस ने अब मून पर यान भेजा है। सिर्फ तीन देश ही चंद्रमा पर सफलतापूर्वक उतरने में कामयाब रहे हैं, सोवियत संघ, अमेरिका और चीन।
भारत और रूस का टारगेट चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सबसे पहले उतरने का है। 1976 में लॉन्च किया गया लूना 24 चांद की करीब 170 ग्राम मिट्टी लेकर सुरक्षित पृथ्वी पर वापस लौटा था। अंतरिक्ष विज्ञानी व्लादिमीर सार्डिन का कहना है कि luna 25 मिशन की सफलता की संभावना 50 फीसदी है। आगे हम चंद्रयान 3 के बारे में कुछ नई जानकारी साझा करते हैं। भारत का चंद्रयान 3 अगले सप्ताह बुधवार 23 अगस्त को चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर लैंड करेगा। सब कुछ ठीक रहा तो फौरन ही यह अपने काम में लग जाएगा। चंद्रयान 3 को बड़े प्यार से चांद पर उतारने की जिम्मेदार लैंडर विक्रम की है। इसके बाद रोवर प्रज्ञान का मिशन शुरू होगा। चंद्रमा की जमीन पर चलते हुए चंद्रयान 3 का रोवर धरती के इकलौते प्राकृतिक उपग्रह के बारे में अहम डेटा जुटाएगा। चंद्रयान 3 से पहले चंद्रमा पर रूस का लूना 25 स्पेसक्राफ्ट भी पहुंच रहा है। हालांकि लूना 25 में रोवर नहीं है। रूसी मिशन के चलते चंद्रयान 3 को अपना काम करने में कोई परेशानी नहीं होगी। चंद्रयान 3 इस समय चंद्रमा की बाहरी कक्षा में है। चांद के ऑर्बिट में पहले से कई सैटेलाइट मौजूद हैं। चंद्रयान 3 को एक ऑर्बिट से दूसरे ऑर्बिट में भेजने के लिए कुछ मैनूवर्स किए जाते हैं। ये मैनूवर्स बेंगलुरु के isro सेंटर में बैठे वैज्ञानिक अंजाम देते हैं। isro के अनुसार चंद्रयान 3 के 23 अगस्त की शाम को चंद्रमा की सतह पर उतरने की संभावना है। पिछले चंद्रयान मिशनों से सबक लेते हुए लैंडिंग मैनूवर्स में कुछ बदलाव किए गए हैं। सॉफ्ट लैंडिंग के बाद चंद्रयान 3 का असली मिशन शुरू होगा। सब कुछ सही पाकर रोवर प्रज्ञान को एक सीढ़ी के जरिए चांद की सतह पर उतारा जाएगा। काफी कुछ वैसे ही जैसे व्हीकल ट्रक से गाड़ी उतारी जाती है। चंद्रयान 3 के रोवर पर इंडिया भारत लिखा है। साथ में भारत का राष्ट्रध्वज और राष्ट्रीय चिन्ह अशोक स्तंभ भी अंकित है। चंद्रयान 3 मिशन के जरिए भारत चांद की रेस में
काफी आगे निकलने की उम्मीद लगाए है। चंद्रयान 3 के चंद्रमा की सतह पर सफलतापूर्वक उतरते ही पूरा भारत खुशी से झूम उठेगा। हम उन गिनती के देशों में शामिल हो जाएंगे जिन्होंने चांद पर स्पेसक्राफ्ट लैंड कराया है। अब तक केवल अमेरिका, रूस और चीन ही ऐसा कर पाए हैं। ऐसी ही रोज नई जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।